हेलो फ्रेंड्स आजू तमारी साथे शेर करीज मेथी साथे बन्तु एक दम नव पंजाब इशाग मेथी चमन नी रासिपी तो मेथी नी थोड़ी कडवास नली ते घर मां बद्धाने नथी भावती ओती आजे उद्वारी साथे एवी टिप शेर करी के साख स्वाद में एटलू टेस्टी बन्छे के घर ना बद्धाने भावसे साथे ते फक्त दस्ती भार मिनिट मां तयार थी जसे तो पंजाबी शाकतो दमें घणिवा ट्राई कई रहसे एक वर आ मेथी चमनी रेसिपी जो कस्ती ट्राई करवा जेवी छे तो जालो रेसिपी शरू करिये पंजाबी धाबा जेवु मेथी जमननू शाक बनावा में या वजन मा 100 ग्राम अने कप्ती मा प्ये तो त्राण कप जेटला मेथी ना पानली देला छे तो शीयाडा ने लिदे मेथी सीजन मा छे आर इतना फ्रेश पान नो प्योग शाक माटे करवो शादे दिटलाज प्रामाण मा एटले के 100 ग्राम जेटला मेथी पालक ना पानली देला छे तो में या मेथी अने पालक सर्खा प्रामाण मा ली देला छे हवे मिया या कड़ाई मा त्राण थी चार कप जेटला पानी ना गरम करीली देलू छे तो शाक माट आपने मेथी आने पालक नी पेस्ट करवानी छे छो तेने बॉयल करवा माटे गरम पाणी माँ अरदी जम चेटलू मीठू अने एक जम चेटली खांट एट करीने तेने सार रिते मिक्स करी लए अने हवे उकडता पाणी मा सवथी पहला मेथी ना पान अने पालक ना पान ने एड करी दये हवे हाय गेसनी फ्लेम पर मेथी अने पालक ने फक्त बेथी त्रौन मिनिट माटे बोयल करी लगे तो यह मेथी अने पालक ने बॉयल करती वक्ते अपड़े गेसनी फ्लेम हाय एज राखवानी छे तो लगबग 3 मिनेट जहू थाई क्यों छे अने मेथी अने पालक एकदम सारी ते बॉयल थेने सौफ्ट थाईया छे आपड़े देने ओवरकूक नधी करवाना येसनी फ्लेम बन करी दाईये अने मेथी अने पालक ने गरम पाणी मा थी काड़ी ने ठंडा पाणी मा एट करी दाईये तो मेथी अने पालक ने गरम पाणी मा 3-4 मिनिट माटे बोयल करी ठंडा पाणी मा एड़ करवानी प्रोसेस ने ब्लांच जिंक हवा मावे छे आ प्रोसेस थी मेथी अने पालक नो एकदम सरस ग्रीन कलर अपणा शाक मा जड़वाई रहे से साथे ब्लांच करती वकते आपण तेमा थोड़ू मिठू अने खांड एड करवानी छे मिठा ने लिदे मेथी अने पालक मा कोई पंजातनो कच्रोह से तो ते निकडी जासे साथे थोड़ी खांड एड करवा थी मेथीनी कलवाश्मन बैलेंस थासे तो अवे ब्लांच थाहला मेथीयने पालक ने पीसी लईए अने हवे मेथीयने पालक ने हाथ माले ये तेनू बद्धूज पाणी नितारी लईए अने तेने पीसवा माटे मिक्षर जारमा एड करी दईए साथे तिखाश माटे 22-23 तिखाली ला मर्चा एक इज़ेटलो आधू नटू कड़ा, अने अपड़ाख अपजेटलो फ्रेश कोथमी ना पान एट करी दई अहिया 코थमी ना हो एथो तो तेमें सकिप्षी करी शकूल छ Cola साथ अपड़ाख अपजेटलो पान एयट करी दई तो इस अपड़े पेसिजश न एकदम मोटी चमचेटलू तेल एड़ करी देये साथे मैं ये एक मोटी चमचेटलू घी ली देलू छे तमे तेनी जेगे बटर नो प्योक पन करी शकवचो मेथीनू शाक बनावती वक्ते तेल साथे थोड़ू घी के बटर एड़ करवा थी शाक एक दम टेस्टी लागया छे हावे तेमा एक चमचेटलू जीरू अने मैं थोड़ा सुका मसालाने अहत कच्रा क्राश करी ली देला छे जेमा बे लवींग आठ नंग जेटला मरीना दाना अने बे नंग जेटली एलची छे तमे तेने आखा पण एड करी शक्वा छो पर पाउडर थी वधू सारो स्वाधा आवे छे अवे एक तमाल पत्र एड करीने वगारने साहरीते साथडी लेए हावे मियाईया अड़दो कप अने बे मीडियम सैजनी डुगडीने जिनी सुधारीली देली छे तेने एड करीने डुगडी सेज गोल्डन ब्राउन थाए त्याहा सुधे तेने साथडी लेए तो मेथियाने पालाक नी भाजी साथे शाक बनावती वगते लसन नी पेशनी जगे आरीतना लसनने जिनू सुधार्वाथी शाक मातीनी एकदम सरस फ्लेवर आवे छे तो लगबग 2 मिनिट जहू थाए ग्यू छे अने आपड़ा डुंगडी आने लसन एकदम सारीते सत्राईने आरीतना गोल्डन ब्राउन थेग्या छे तो हवे गेशनी फ्लेम एकदम लोग करी देए औने मसाला मा अर्दी चमचे लो हर्दर पाउडर एक चमची लालमर्चू पाउडर एक चमची धान जीरू पाउडर अने में एक चमचे लो सेकेला जीरानों पाउडर लिदेलो छे साथे मसाला तेल मा सातर ती वक्ते बड़े नहीं तेना माटे थोड़ू गरम पाणी आड करी देए औने मसाला ने तेल मा सारीते सातरी लेए तो शाक बनावती वक्ते मसाला ने आरीतना तेल मा सातर वा थी तेनी एक दम सारस फ्लेवर अपना शाक मा आवे छे तो लगबग 2 मिनिट मार्च तमें जोई शको छो के मसाला एकदम सारीते सतले ने तेनी उपर आहरितनू तेल छुटू पड़ी गियुँछ तो मेथी आने पालक साथे तयार साथी ग्रीन पेस्ट ने एड करी देए साथे स्वात प्रण मीठू हनी मिया ये एक चमचेली खाण लितेली छे तो खाण थी शाक मा मिठा शयाट नथी थाती पर ते बद्धास टेस ने बैलेंस करे छे हवे ग्राइंडर मा वनफोर्ट काप जेटलू पाणी आट करी देए अने पेस्ट ने सारीते लुईने लई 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 हनी आवे तेने सत्त धलावता जेने एकदम सारीते सात्री लई लई तो शाक बनावती वक्ते आस्टेप साउथी इंपोटन्ट छे पेस्टने सात्र बाथी तेनू एकदम कणी दाट टेक्षर आवे छे हने शाक फ्लेवर्फुल बने छे ते वड़ी पेस्ट सतडाईचे द्यासुदी शाक मा आट करवा मटे मेह वजजन मा बस्तो ग्राम हनी एक मोटी साइज न पनी नो टुकडोली देलो छे आवे तेने गर्मा रहेली आरितनी कोई पण मोटी खमणी थी खमणी लई ये तो या पनीने खमणवानी जगे तमे तेने हाथेती क्रम्बल करीने पण एट करी शको छो तो में बद्धाज पनीने खमणी लिदेलो छे आने पनीना आरितना ज़ाड़ा रेसा शाक माटे तयार थे गया छे अही आपने पनीने जीनू नथी खमणवानू अने आवे शाकनी ग्रेवी ने जोईये तो लगबग साथी आठ मिनेट पची ग्रेवी एक दम सारीते सतलाई गये चे आने तेनू आरितनू कणी दा टेक्षर पन थाई ग्यू छे आने तेनी साइट्स माथी तेल पन छुट्टू पड़ी ग्यू छे मीनसे जहरा पण काची नथी तवैं खमणेला पनीने शाकनी ग्रेवी माँ एट करी देए अने हडवे हाथे सारीते मिक्स करी लगे तुम्य शाक माँ पनीने एट करी देलू छे अईया तमे पनीना टुकड़ा पन एट करी शको छो पन पनीना टुकडानी बडले पनीने आरीतना खमणीने आट करवा थी शाकनी ग्रेवी माँ तेनो एकदम सरस टेस्ट आवे छे जाथे पनीने आट केरा पची अपने शाकने वधू पड़तो कूक नथी करवानू तव शाकने जोई लेगिये अने हावे ग्रेवीनो रसो करवा माटे तेमा फक्त वन्थाट कप जिटलू गरम पाणी आट करी दये अने तेने सार रिते मिक्स करी लए तो ठंडा पाणी निजगे एक ग्रेवीनो रसो करवा माटे थोड़ू गरम पाणी आट करवा थी मसालानी फ्लेवर अने शाकनो कलर जड़वाई रहे छे अने आवे शाकने पनीर साथे बेथी त्रोन मिनिट माटे कूक करी लए जेते ग्रेवीनी बद्दीज फ्लेवर अबड़ पनीर मावी जाए तो लगबग त्रोन मिनिट जहु थाई ग्यू छे अने अपड़ी शाकनी ग्रेवीनी साइड्स माथी तेल छूटू पड़ी ग्यू छे तो हवे शाकने क्रीमी ने सापफवा माटे मैं या चाहर मोटी चमचेटलू फ्रेश क्रीम लिदेलू छे तेने आर इतना चमचीनी मदथी एट करी दईये साथ अरदी चमचेलो गरम मसाला पावडर अने में ये एक चमचेली कसूरी मेथी लिदेली छे तो शाक तो आपड़ी मेथी साथे ज बनावी एचे पड़ थोड़ी कसूरी मेथी एट करवा थी शाक एकदम टेस्टी लागे छे अने हवे तेने सार रिते मिक्स करी लगे तो एक दम क्रीमी टेक्शेर साथे आपड़ी शाक तयार थेगियो छे तो गेसनी फ्लेम बंद करी दईये आने तयार थाएला शाक मां अरधा लिम्बुनो रह सेट करी दईये अने तेने सार हिते मिक्स करी लई ये तो लिम्बू आपणे गेस नी फ्लेम बंद कहीरा पची जाट करवानू छे तबलो एक दम टेस्टी मेथी चमन नू शाक तयार छे तेने थोड़ा बटर अने कोथमी ना पान्थी गार्निश करी लई ये तो जोत्ताज खानों मन थे जाए एवु मेथी साथे एक वार आपंजाबी शाक जो कस्ती ट्राइ करवाज जेवो छे तबलो एक दम टेस्टी मेथी चमन बनी न तयार थेग्यो छे शाक नी ग्रेवी मां क्रीमी ने सापवा माटे में फ्रेश क्रीम न उप्योग करेलो छे तमें देनी जेगे घरमा रहेली फ्रेश मलाई के पची थोड़ा काजुने गरम पाणी मां पलाडी ने काजुनी पेसपन एट करी शको छो तो यह तयार थेला शाक ने साउक करी लई है तेकवा चोकर सी ट्राइ करवा जेऊ मेथी चमन बनीने तयार थेग्यों छे यह शाक बनालती वक्ते बस तमारे अमुक वातनु ध्यान राखवानू छे पहली ए कि तमारे मेथियाने पालक ने थोड़ी वार माटे ब्लांच करी लेवानी छे तेती शाक मा तेनो ग्रीन कलर जड़वाई रहे साथे पनीना टुकडानी जेगे पनीने खमणी ने एट करवा थी शाक बोवड टेस्टी लागे छे अने छेले शाक ने क्रीमीनेस देवा माटे तेमा थोड़ू फ्रेश क्रीम के खनी मला एट करी दे जो तमारों एक दम धाबा जे उप मेथी चमन बनीने तयार थी जसे चो तमने मारी मेथी चमन नी रेसिपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्षिन मा जरूर ठीके जो साथे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स और फेमेली मा शेर कर जो अने मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना बूल सो तो फरीम मड़िये एक नवी रेसिपी साथे